Hello everyone, welcome to you your YouTube channel The Concept, a path for success. आज हम इस वीडियो lecture में इंडियन पॉलिटी के सीरीज के बारे में डिस्कस करेंगे। यहाँ पे हम डिस्कस कर रहे हैं Laxmikant Book जो इंडियन पॉलिटी के है उसके lecture नंबर फिफ्थ के बारे में। इस वीडियो lecture में Parts of Indian Constitution के बारे में डिस्कस किया जाएगा। जैसे कि हम जानते हैं, जब भारत के संविधान को लागू किया गया तब Indian Constitution में 22 पार्ट्स थे, बट वर्तमान समय में 25 पार्ट्स हैं। तो आज हम इस वीडियो lecture में 25 Parts of Indian Constitution के बारे में डिस्कस करेंगे। चलिए जानते हैं वन बाय वन हर एक पार्ट्स के बारे में। पार्ट नंबर वन, यहाँ पे basically the union and its territory के बारे में वर्णन किया गया है। केंद्र और उसकी जो सीमा है उनके बारे में बात की गई है। ये आर्टिकल कवर करता है एक से लेके चार तक। बेसिकली इस पार्ट में ये बताया गया है कि इंडियन नेशन को डिवाइड किया गया है 28 स्टेट्स में और 8 यूटीज में। हर एक राज्य और यूटीज की खुद की डेमोग्राफिक्स है, हिस्ट्री है, कल्चर है, लैंग्वेज और अतिरिक्त जानकारी है। तो पूरा राज्य और यूटीज के बारे में बेसिक डिटेल्स इसी पार्ट में बताई गई है और आर्टिकल एक से लेके चार कवर करता है। बात करते हैं part two of Indian Constitution के बारे में। Part two of Indian Constitution basically describe करता है सिटीजनशिप यानी नागरिकता के बारे में। ये पार्ट articles five to eleven cover करता है। इसमें बेसिकली आर्टिकल पांच से लेके आठ तक डिस्क्राइब किया गया है कौन भारतीय नागरिकता के लिए एलिजिबल है जब भारत के संविधान को लागू किया गया था। और आर्टिकल नौ और ग्यारह, नौ से लेके ग्यारह में यह डिस्क्राइब किया गया है कि भारत में नागरिकता को कैसे प्राप्त किया जा सकता है और कैसे लूज किया जा सकता है। चलिए बात करते हैं part three of Indian Constitution के बारे में। पार्ट थ्री हमें बेसिकली डिटेल देता है फंडामेंटल राइट्स यानी कि मौलिक अधिकारों के बारे में। पार्ट थ्री जो है articles कवर करता है ट्वेल्व से लेके थर्टी फाइव तक। जैसे कि जब भारत के संविधान को लागू किया गया उस समय सात फंडामेंटल राइट्स थे, बट एट प्रेजेंट हमारे पास सिक्स फंडामेंटल राइट्स हैं। और ये राइट कौन-कौन से हैं? फर्स्ट राइट है हमारे पास राइट टू इक्वालिटी, समानता का अधिकार। ये आर्टिकल फोर्टीन से लेके एटीन तक कवर करता है।
सेकंड राइट है राइट टू फ्रीडम, आज़ादी का अधिकार। ये articles 19 से लेके 22 तक कवर करता है। तीसरा अधिकार है हमारे पास राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन, शोषण के विरुद्ध अधिकार। ये articles 23 और 24 को कवर करता है। चौथा राइट है हमारे पास right of freedom of religion, धर्म के प्रति आज़ादी का अधिकार। ये articles 25 से लेके 28 तक कवर करता है। फिफ्थ फंडामेंटल राइट है कल्चरल एंड एजुकेशनल राइट्स, सांस्कृतिक और शिक्षा का अधिकार। ये बेसिकली माइनॉरिटीज के लिए भी बताए गए हैं, तो ये आर्टिकल 29 और 30 को कवर करता है। और लास्ट फंडामेंटल राइट्स है राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज, ये आर्टिकल 32 में कवर किया गया है। तो इस तरह से ये हमारे पास एट प्रेजेंट छह फंडामेंटल राइट्स हैं। चलिए बात करते हैं part fourth of Indian constitution के बारे में। ये बेसिकली डिटेल देते हैं हमें डीपीएसपी के बारे में, यानी directive principles of state policy, राज्य के नीति निदेशक के बारे में। ये articles कवर करते हैं 36 से लेके 51 तक। बेसिकली हमारे पास जो भी डीपीएसपी हैं यानी directive principles of state policy, वो तीन टाइप्स के पाए जाते हैं। एक को बोलते हैं सोशलिस्ट प्रिंसिपल्स के बेस पे, दूसरे को बोलते हैं गांधीयन प्रिंसिपल के बेस पे, और तीसरा है आपका लिबरल इंटेलेक्चुअल प्रिंसिपल के बेस पे। सोशलिस्ट प्रिंसिपल्स में आपके articles 38, 39, 39 A, 41, 42, 43, 43 A और 47 ये articles कवर किए जाते हैं। वहीं गांधीयन प्रिंसिपल के आधार पे जो articles कवर करते हैं वो है 40, 43, 43 बी, 46, 47, 48 और लास्ट में हमारे पास है लिबरल इंटेलेक्चुअल प्रिंसिपल्स। इसमें हमारे पास articles कवर करते हैं 44, 45, 48, 48 ए, 49, 50, 51। ये सारे articles जो हैं कवर किए जाते हैं इन अलग-अलग टाइप्स के डीपीएसपीज में। नेक्स्ट पार्ट है हमारे पास पार्ट फोर्थ ए। ये पार्ट फोर्थ ए डिस्क्राइब करता है फंडामेंटल ड्यूटीज यानी मौलिक कर्तव्यों के बारे में सिटीजन्स के। इसमें सिर्फ एक ही articles में मेंशन किया गया है, ये है आपका आर्टिकल नंबर 51 ए। जब भारत के संविधान को लागू किया गया तब कोई भी फंडामेंटल ड्यूटीज नहीं थी। फंडामेंटल ड्यूटीज को ऐड किया गया फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 1976 के अंतर्गत, और उस समय कितनी फंडामेंटल ड्यूटीज ऐड की गई? 10। और ये रिकमेंड किया गया था सरदार स्वर्ण सिंह कमेटी के द्वारा।
दस फंडामेंटल ड्यूटीज को उस समय ऐड किया गया। फिर 86th कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 2002 इसमें ग्यारहवीं फंडामेंटल ड्यूटीज को ऐड किया गया। तो वर्तमान समय में भारत के हर एक नागरिक की 11 फंडामेंटल ड्यूटीज है। नेक्स्ट बात करते हैं पार्ट फिफ्थ के बारे में। पांचवा भाग जो है डिस्क्राइब करता है यूनियन के बारे में, केंद्र के बारे में। ये articles कवर करता है 52 से लेके 151 articles तक। इसमें पांच चैप्टर मेंशन किए गए हैं। चैप्टर वन में बताया गया है the executive, the union executives के बारे में, जो बेसिकली कवर करते हैं आपके president, vice president, prime ministers, council of ministers, attorney general वगैरह को। ये articles कवर करता है 52 से लेके 78 articles तक। वहीं चैप्टर टू इसमें डिस्क्राइब करता है पार्लियामेंट के बारे में, संसद के बारे में। यहाँ पे लोकसभा, राज्यसभा और उनके मेंबर्स, सारी डिटेल पार्लियामेंट की दी गई है। ये articles कवर करता है 79 से लेके 122 articles तक। वहीं चैप्टर थ्री डिस्क्राइब करता है legislative powers of the president. Legislative powers क्या है राष्ट्रपति की, ये आर्टिकल 123 के बारे में कवर करता है। इसमें बेसिकली ऑर्डिनेंस पावर के बारे में बताया गया है। जो प्रेसिडेंट की ऑर्डिनेंस पास करने की पावर है उसको आर्टिकल 123 में बताया गया है। चैप्टर नंबर फोर की बात करें तो यहां पे यूनियन जुडिशरी यानी कि सुप्रीम कोर्ट के बारे में जानकारी दी गई है। इस पार्ट में पूरी तरह से डिटेल दी गई है सुप्रीम कोर्ट के बारे में, और ये articles कवर करते हैं 124 से लेके एक articles तक। वहीं लास्ट चैप्टर, चैप्टर फिफ्थ में बताया गया है comptroller and auditor general of India यानी कि कैग। ये basically controller cum auditor general है इंडिया के। ये इनको guardian of consolidated fund of India भी बोला जाता है। ये union government as well as state governments के डॉक्यूमेंट्स को ऑडिट करते हैं और एक तरह से जो भी कंसोलिडेटेड फंड है उसके कंट्रोलर भी हैं। ये articles 148 से लेके 151 तक कवर करते हैं। चलिए बात करते हैं पार्ट सिक्स्थ के बारे में। पार्ट सिक्स्थ में बताया गया है द स्टेट्स यानी कि राज्यों के बारे में। ये articles कवर करते हैं 152 से लेके 237 तक। इसमें बेसिकली सिक्स चैप्टर्स बताए गए हैं। फर्स्ट चैप्टर में बताया गया है जनरल आइडिया स्टेट्स के बारे में, तो इसमें सिर्फ एक ही आर्टिकल कवर्स होता है, आर्टिकल 152। वहीं चैप्टर टू के बारे में बात करें तो ये सेम तर्ज पे बात करते हैं जैसे यूनियन में है एग्जीक्यूटिव वैसे ही। तो चैप्टर टू में बताया गया है the state executive. State executive में आता है गवर्नर, सीएम, फिर council of ministers of states, फिर आता है आपका एडवोकेट जनरल।
तो ये articles कवर करते हैं 153 से लेके 167 तक। वहीं chapter थ्री की बात करें तो chapter थ्री डिस्क्राइब करता है द स्टेट लेजिस्लेचर, विधानसभा और विधान परिषद के बारे में। ये articles कवर करते हैं 168 से लेके 212 तक। वहीं chapter फोर की बात करें तो ये लेजिस्लेटिव पावर्स के बारे में बात करता है गवर्नर की, जो कि आर्टिकल 213, 213 में है। बेसिकली इसमें गवर्नर की ऑर्डिनेंस पावर के बारे में बताया गया है। जैसे राष्ट्रपति की ऑर्डिनेंस पावर होती है पास करने की, वैसे गवर्नर की भी है आर्टिकल 213 के अंतर्गत। Chapter नंबर फिफ्थ, फिफ्थ की बात करें तो इसमें स्टेट जुडिशरी यानी कि हाई कोर्ट्स के बारे में बताया गया है। ये आर्टिकल 214 से लेके 232 तक कवर करता है। वही chapter नंबर सिक्स की बात करें तो ये सब ऑर्डिनेट कोर्ट्स यानी डिस्ट्रिक्ट के जो कोर्ट्स होते हैं उनके बारे में डिस्क्राइब करता है। ये आर्टिकल 233 से लेके 237 तक कवर करता है। चलिए बात करें पार्ट नंबर सेवन की, तो Indian Constitution का सेवंथ पार्ट जो कि एट प्रेजेंट डिलीट है, रिपील्ड हो चुका है, ये था states in part B of the first schedule. शुरू में जब भारत के संविधान को लागू किया गया तो भारत के संविधान को के अंतर्गत राज्यों को चार भागों में बांटा गया था, part A, part B, part C, part D. तो बेसिकली पार्ट बी को डिस्क्राइब किया गया था सेवन पार्ट में, तो इसको आर्टिकल 238 के अंतर्गत मेंशन किया गया था, जिसको अब डिलीट कर दिया गया है। और इसको डिलीट किया गया था सेवंथ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 1956 के अंतर्गत। चलिए बात करते हैं अब पार्ट नंबर एट के बारे में। एट पार्ट में यूनियन टेरिटरीज के बारे में बात किया गया है, यानी कि केंद्र शासित प्रदेशों के बारे में। ये articles कवर करते हैं 239 से लेके 242 तक। इसमें कुछ स्पेशल प्रोविजंस बताए गए हैं, साथ में दिल्ली के लिए भी, जो आर्टिकल दो सौ उनतालीस ए, दो सौ उनतालीस डबल ए, दो सौ उनतालीस ए बी भी ऐड किए गए हैं, जिसके अंतर्गत दिल्ली को सिक्सटी नाइन्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के अंतर्गत एनसीटी नेशनल कैपिटल टेरिटरी का स्टेटस दिया गया था। बाकी दो सौ उनतालीस से लेकर 242 तक अन्य केंद्र शासित प्रदेशों के बारे में वर्णन किया गया है पार्ट एट्थ के बारे में। चलिए बात करते हैं पार्ट नाइन्थ के बारे में। नाइन्थ पार्ट जो है डिस्क्राइब करता है पंचायत्स के बारे में। ये articles कवर करता है 243 से लेके 243 ओ तक। इसमें बेसिकली इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करवाई गई है जो भी पंचायत है उनकी डेफिनेशन, उनकी कॉन्स्टिट्यूशन, कंपोजिशन, रिजर्वेशन और ड्यूरेशन के बारे में। और जो भी हमारी एवरी पंचायत है इंडिया में वो कंटिन्यू करेगी अपने टाइम पीरियड पाँच साल के लिए, ये भी इसमें वर्णन किया गया है।
बात करते हैं पार्ट नाइन्थ ए के बारे में। पार्ट नाइन्थ ए में बात की गई है द म्यूनसिपालिटीज के बारे में। ये आर्टिकल कवर करता है 243 पी से लेके 243 जेड जी तक। इसमें बेसिकली ये बताया गया है कि कॉन्स्टिट्यूशन जो है एस्टेब्लिश करता है एक structure, composition, powers and functions किसके बारे में, अर्बन सेल्फ गवर्नमेंट यानी म्युनिसिपल पार्टीज के बारे में। इसमें यह भी लिखा गया है कि जो भी म्युनिसिपालिटीज है भारत में उसका टाइम पीरियड भी पांच साल का होगा। अब बात करते हैं पार्ट नाइन्थ बी के बारे में। ये डिस्क्राइब करता है कोऑपरेटिव सोसाइटीज के बारे में। इसमें आर्टिकल 243 जेड एच से लेके 243 जेड टी तक कवर किया गया है। ये एक इंपॉर्टेंट एंड मेजर टूल है जिसके अंतर्गत गोल जो हमारा है सोशल और सोशल और इकोनॉमिक जस्टिस का, और साथ ही साथ भारतीय लोगों को प्रोटेक्ट करना है कैपिटलिस्ट एक्सप्लॉयटेशन के केस में, उसको अचीव किया जा सकता है इस पार्ट के अंतर्गत। इस पार्ट को ऐड किया गया है 97th कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 2011 के अंतर्गत। चलिए बात करते हैं पार्ट टेंथ के बारे में, दसवें भाग के बारे में। तो टेंथ पार्ट बात करता है हमारे टेंथ शेड्यूल यानी कि शेड्यूल्ड और ट्राइबल एरिया के बारे में। जितने भी शेड्यूल्ड एरियाज और ट्राइब्स हैं उनके बारे में बात करता है। ये आर्टिकल्स कवर करता है 244 से लेके 244 ए तक। ये बेसिकली हमें बताता है प्रशासन के बारे में, जो भी शेड्यूल एरियाज और ट्राइबल एरियाज हैं उनके प्रशासन को कैसे कंट्रोल करना है, नियंत्रण करना है, उसके बारे में एक जानकारी प्रोवाइड कराता है। पार्ट इलेवेंथ के बारे में बात करते हैं। ग्यारहवां भाग जो है बात करता है रिलेशन के बारे में, यूनियन और राज्यों का क्या रिलेशन है आप में, उसके बारे में डिटेल देता है, किस तरह से केंद्र का बाकी राज्यों के साथ रिलेशन और बाकी राज्यों का आपस में क्या रिलेशन है, उसके बारे में बेसिक डिटेल प्रोवाइड करता है। ये आर्टिकल्स कवर करता है 245 से लेके 263 तक। इसमें दो चैप्टर मेंशन किए गए हैं। यूनियन और स्टेट्स के दो टाइप के रिलेशन हैं। चैप्टर वन में बताए गए हैं लेजिस्लेटिव रिलेशंस, जो आर्टिकल 245 से लेके 255 तक आते हैं, और चैप्टर टू में बताए गए हैं यूनियन और स्टेट्स के एडमिनिस्ट्रेटिव रिलेशंस के बारे में, जो कि आर्टिकल्स 256 से लेके 263 तक कवर करता है। चलिए बात करते हैं पार्ट 12 ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में। पार्ट 12 में बेसिकली बात की गई है फाइनेंस के बारे में, प्रॉपर्टीज, कॉन्ट्रैक्ट, सूट्स के बारे में। यहां पे आर्टिकल दो सौ बासठ से लेके 300 ए तक कवर किया जाता है और इस भाग को चार पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। चैप्टर नंबर वन बताता है फाइनेंस के बारे में, जिसमें basically consolidated fund, public accounts, contingency funds, इन सब के बारे में जानकारी दी गई है। ये आर्टिकल दो से लेके दो सौ इक्यानवे तक कवर करता है। चैप्टर टू में डिस्क्राइब किया गया है बोरोइंग के बारे में। ये आर्टिकल 292 और 93 को कवर करता है। वहीं चैप्टर थ्री बात करता है property, contracts, rights, liabilities, obligation, suits, इन सब के बारे में। और ये आर्टिकल्स 294 से लेके 300 तक कवर करता है। चैप्टर नंबर फोर की बात करें तो यह राइट टू प्रॉपर्टी को कवर करता है, संपत्ति का अधिकार, जिसको अभी लीगल राइट के रूप में बताया गया है। तो इसको लीगल राइट के रूप में मेंशन किया गया है। पार्ट 12 में आर्टिकल कवर करता है 300 ए के बारे में। चलिए बात करते हैं पार्ट 13 के बारे में। तेरहवां भाग, जहां पे बात की गई है trade, commerce and intercourse within the territory of India. Bharat के अंदर ही राज्य राज्यों के बीच में व्यापार, वाणिज्य और अन्य गतिविधियों के बारे में वर्णन किया गया है। ये आर्टिकल्स कवर करता है 301 से लेके 307 तक। ये बेसिकली डिस्क्राइब करता है ब्रॉड प्रिंसिपल्स और पावर्स के बारे में, जो भी बेसिक सिद्धांत और शक्तियां हैं ट्रेड और कॉमर्स की, उनके बारे में डिटेल जानकारी दी गई है। चलिए बात करते हैं अब पार्ट 14 के बारे में, चौदहवें भाग के बारे में। यहां पे बात की गई है सर्विसेज के बारे में, सेवाएं जो भी यूनियन और स्टेट्स के अंडर प्रोवाइड की जाती है। ये आर्टिकल्स कवर करता है 308 से लेके 323 तक। इसमें बेसिकली बताया गया है कि ये पार्ट डील करता है रिक्रूटमेंट और कंडीशंस जो भी सर्विसेज की हैं पर्सन की यूनियन और स्टेट्स के लिए, उसके बारे में। साथ में ये भी ये भी डील करता है ये पार्ट ऑल इंडिया सर्विसेज, जो कि आर्टिकल 312 में बताया गया है। इसमें बेसिकली डील करते हैं पब्लिक सर्विस कमीशन, यूनियन का जो union public service commission UPSC है उसके बारे में, और जो स्टेट के पब्लिक सर्विस कमीशन है उसके बारे में, और साथ में तीसरा ज्वाइंट पब्लिक सर्विस कमीशन दो राज्यों का होता है उसके बारे में बेसिक जानकारी प्रोवाइड की गई है पार्ट नंबर 14 में। अब बात करते हैं पार्ट 14 ए के बारे में। पार्ट 14 ए बात करता है ट्रिब्यूनल्स के बारे में, जिनको हिंदी में अधिकरण के नाम से जाना जाता है। ये बेसिकली दो प्रकार के ट्रिब्यूनल्स कवर करते हैं, एक होते हैं एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल्स और दूसरे हैं अदर ट्रिब्यूनल्स। अदर ट्रिब्यूनल्स में आते हैं जैसे national green tribunals and etcetera. तो इसमें आर्टिकल्स 323 ए है और 323 बी। 323 ए बात करता है एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल के बारे में और 323 बी बात करता है अदर ट्रिब्यूनल्स के बारे में। इस पार्ट को जब भारत के संविधान को लागू किया गया तो यह पार्ट मेंशन नहीं था। इस पार्ट को ऐड किया गया है फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 1976 के अंतर्गत। ट्रिब्यूनल जो होते हैं एक क्वासी जुडिशियल बॉडी है जिसको एस्टेब्लिश किया गया है अलग-अलग ट्रिब्यूनल्स के लिए, यानी कि अलग-अलग कामों को सॉल्व आउट करने के। ट्रिब्यूनल्स बेसिकली इसलिए बनाए गए हैं क्योंकि कोर्ट्स के ऊपर बहुत सारे ऑलरेडी पेंडिंग केसेस हैं, तो उन केसेस को रिजॉल्व जल्दी किया जा सके तो ट्रिब्यूनल्स आधे केसेस को लुकआउट कर लेता है। बात करते हैं पार्ट नंबर 15 के बारे में। 15 भाग बात करता है इलेक्शंस के बारे में, चुनावों के बारे में। ये आर्टिकल तीन सौ तेईस, चौबीस से लेके तीन सौ उनतीस, थ्री हंड्रेड ट्वेंटी फोर से लेके 329 तक कवर करता है। ये पार्ट डील करता है superintendent direction and control of elections के बारे में। जो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया है जो सुपरवाइज करता है, डायरेक्शन प्रोवाइड करता है और कंट्रोल करता है इलेक्शंस के बारे में, उसके बारे में बताया गया है। साथ में ये पार्ट डील्स भी करता है जो भी इलेक्शन से रिलेटेड मुद्दे होंगे उनके बारे में, जैसे मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट हो गया, राइट टू वोट के बारे में हो गया, वोटिंग एज के बारे में हो गया, उन सारी चीजों के बारे में वर्णन किया गया है पार्ट 15 इलेक्शंस में। बात करते हैं पार्ट नंबर 16 के बारे में। तो 16वां भाग जो है वो डिस्क्राइब करता है, स्पेशल प्रोविजन बताता है जो कि कुछ सर्टेन क्लासेस के साथ जुड़े हुए हैं। ये articles कवर करता है 330 से लेके 342 तक। ये प्रोवाइड करता है स्पेशल बेनिफिट्स के बारे में, जिसमें रिजर्वेशन प्रोवाइड किया गया है शेड्यूल कास्ट के बारे में, शेड्यूल ट्राइब्स के बारे में और अदर बैकवर्ड क्लासेस जो हैं उनके बारे में। पार्ट नंबर 17 की बात करें तो ये डिस्क्राइब करता है ऑफिशियल लैंग्वेज के बारे में। इसमें बेसिकली कॉन्स्टिट्यूशनल लैंग्वेजेस के बारे में भी आ जाता है और ये डील करता है आर्टिकल 343 से लेके 351 तक। इस भाग को चार भागों में बांटा गया है। चैप्टर नंबर 1 डिस्क्राइब करता है लैंग्वेज ऑफ द यूनियन, केंद्र की भाषा के बारे में, जो कि आर्टिकल 343 और 44 को कवर करता है। चैप्टर 2 जो है वो कवर करता है क्षेत्रीय भाषाओं के बारे में, रीजनल लैंग्वेजेस, जो कि आर्टिकल 345 से लेके 347 तक कवर करता है।
chapter number three की बात करें तो ये सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट्स और अन्य चीजों की लैंग्वेज के बारे में बात करता है। इसमें आर्टिकल 348 और 349 को डिस्क्राइब किया गया है। chapter नंबर फोर की बात करें तो ये स्पेशल डायरेक्टिव्स, दिशा निर्देश, उनके बारे में बात करता है। आर्टिकल 350 और 351 को कवर किया गया है। चलिए अब बात करते हैं पार्ट नंबर 18 के बारे में। अठारहवां भाग, जहां पे इमरजेंसी प्रोविजंस के बारे में बात की गई है, आपातकालीन के बारे में। ये आर्टिकल 352 से लेके 360 तक कवर करता है। इस भाग में यह बताया गया है कि Indian Constitution में तीन टाइप्स की इमरजेंसी जो है पाई जाती है। पहली है नेशनल इमरजेंसी, राष्ट्रीय आपातकालीन, जिसको आर्टिकल 352 के अंतर्गत लगाया जाता है। दूसरा है प्रेसिडेंट्स रूल, जिसको आर्टिकल 356 में मेंशन किया गया है। और तीसरा है फाइनेंशियल इमरजेंसी, जिसको आर्टिकल 360 के अंतर्गत मेंशन किया गया है। चलिए बात करते हैं अब chapter नंबर, सॉरी, भाग नंबर 19, 19वें भाग के बारे में। ये अतिरिक्त जानकारी प्रोवाइड कराता है जिसको मिसलिनियस बोलते हैं। ये आर्टिकल 361 से लेके 367 तक कवर करता है। इसमें basically protection of president and governors के बारे में बताया गया है और साथ में कुछ प्रोविजंस भी मेंशन किए गए हैं मेजर पोर्ट्स और एयरड्रोम्स के बारे में। इस भाग में यह बताया गया है प्रेसिडेंट के ऊपर कोई भी क्रिमिनल केसेस नहीं हो सकता है, इवन गवर्नर के ऊपर भी। वो सारी जानकारी इस भाग में दी गई है। बात करते हैं पार्ट नंबर 20 के बारे में। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। ये भाग हमें ये बताता है अमेंडमेंट ऑफ the constitution, भारतीय संविधान में संशोधन के बारे में। इस चीज को बोरो किया गया है साउथ अफ्रीका के कॉन्स्टिट्यूशन से और मेंशन किया गया है आर्टिकल 368 में। ये भाग जो है डील करता है पार्लियामेंट की उस पावर के बारे में जिसके अंतर्गत ये संविधान को अमेंड कर सकते हैं और अमेंड करने के प्रोसीजर को भी इसी भाग में बताया गया है। पार्ट नंबर 21 के बारे में बात करते हैं। ट्वेंटी फर्स्ट पार्ट करता है, बात करता है टेम्परेरी, ट्रांजिशनल और स्पेशल प्रोविजंस के बारे में, जिसको आर्टिकल 369 से लेके 392 तक कवर किया गया है। इसमें बेसिकली ये पार्ट डील करता है टेम्परेरी पावर्स जो हैं पार्लियामेंट की कानून बनाने के लिए उनके रिलेटेड, जिसमें जे एंड के के बारे में भी बताया गया था, जैसे कि कुछ मैटर्स जो अब आर्टिकल 370 है डिलीट हो चुका है। इसके अलावा अन्य मैटर्स जो कानून बना सकते हैं टेम्परेरी पावर्स के अंतर्गत स्टेट लिस्ट और जो कॉन्करेंट लिस्ट में दिए गए हैं उसके बारे में मेंशन किया गया है।
इस भाग में स्पेशल प्रोविजंस के बारे में बताया गया है, कुछ स्टेट्स को जो दिए गए हैं, जैसे कि महाराष्ट्र को, गुजरात को, नागालैंड, असम, मणिपुर, आंध्र प्रदेश, सिक्किम, मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश, गोवा, इन सारे स्टेट्स के स्पेशल प्रोविजन के बारे में भी जानकारी दी गई है। पार्ट नंबर 22 के बारे में बात करें तो यहाँ पे short title, commencement, authoritative text जो हिंदी में है और जिन्हें रिपील किया गया है उसके बारे में मेंशन किया गया है। एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से this part is not important और ये पार्ट articles कवर करता है 393 से लेके 395 तक। तो इस तरह से इस वीडियो lecture में हमने डिस्कस किया Parts of Indian Constitution, भारतीय संविधान के भागों के बारे में, जो कि लक्ष्मीकांत की इंडियन पॉलिटी की lecture नंबर फिफ्थ में बताया गया है। उम्मीद है वीडियो lecture आपको बड़े अच्छे से समझ आ गया होगा। वीडियो lecture को Like करें, Comment करें, Share करें और आपके अपने चैनल The Concept को ज़्यादा से ज़्यादा Share करें और Subscribe करें। Thank you. जय हिंद, जय भारत।